आज मैं लाई हूँ सूजी और मैदे से बनने वाले बहुत ही टेस्टी नाश्ते की रेसिपी है। तेल का हमने इसमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करा है, बहुत ही हेल्दी है बच्चों को टिफ़िन में या फिर आप नाश्ते के लिए इसको बना सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट नाश्ता होता है। तो चलिए फिर बताती हूँ किस तरीके से इसको बनाया जाता है। तो सबसे पहले एक बर्तन में मैंने 200 ग्राम मैदा ले लिया है, ये डाल देंगे इसमें। 100 ग्राम सूजी डालेंगे, उसका हाफ, जितना भी मैंने मैदा लिया है उसका हाफ सूजी डाला है। आप चाहें तो सेम क्वांटिटी भी कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर डाला है, एक बड़े चम्मच डाला है दही, कम खट्टा दही यूज़ करेंगे, ज़्यादा खट्टा दही यूज़ नहीं करेंगे। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली है, कद्दूकस करा हुआ अदरक डाला है एक छोटे चम्मच, और एक मीडियम साइज़ की प्याज डाली है बारीक कटी हुई। ऑप्शनल है, अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो उसको स्किप भी कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाला है। अच्छे से सभी चीज़ों को डाल देंगे। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो मसाले में भी ज़्यादा कुछ नहीं डालना है। एक चौथाई चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, आधा छोटे चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। बस यही मसाले जो है हमें इसमें डालने हैं। उसके बाद में सभी चीज़ों को जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में एक गिलास पानी लिया है मैंने और थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे इसमें और इसको अच्छे से जो है मिक्स करेंगे। ये देखिए थोड़ा-थोड़ा करके डालना है, एक साथ सारा पानी नहीं डालेंगे हम, और मिक्स करते जाएंगे और जो है इसका एक गाढ़ा सा बैटर जो है हम बना लेंगे। एकदम पतला नहीं करना है, इसलिए एक गिलास पानी लेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी हम इसमें डालते जाएंगे। तो ये देखिए मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालती जा रही हूँ और इसको मिक्स करती जा रही हूँ ताकि इसमें लंग्स भी ना रहे। और ये देखिए इस तरीके का गाढ़ा बैटर जो है ये हमारा तैयार हुआ है। दस मिनट के लिए इसको रखेंगे ताकि सूजी जो है वो हमारी फूल जाए। तो ये देखिए इस तरीके का बैटर हमारा गाढ़ा तैयार हो गया है। मिक्स कर लेती हूँ मैं पहले और फिर आपको दिखाती हूँ कैसा हमें बैटर जो है इस नाश्ते के लिए चाहिए। देखिए ऐसा इतना गाढ़ा ये होना चाहिए, ये देखिए, ताकि जब हम इसे तवे पे डालें तो ये फैले नहीं ज़्यादा। तो इस तरीके से ये बैटर हमारा तैयार हो गया है। तो चलिए फिर अब नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो गैस पे तवा रखा है, गर्म हो गया है जो। अब इसमें मैंने एक चम्मच तेल डाला है। तेल भी थोड़ा सा डाला है, बस इसको टिश्यू पेपर से फिर पोंछ लेंगे तेल को। बस हमें तवे को ग्रीस करना है। उसके बाद में जो है जो ये मिक्सचर है वो डाल देंगे हम, देखिए इस तरीके से एक चम्मच की हेल्प से, और इसको थोड़ा सा फैला लेंगे। मैं छोटे-छोटे बना रही हूँ, अगर आप बड़े-बड़े बनाना चाहते हैं तो आप बड़े भी बना सकते हैं। मैं छोटे-छोटे से ही पैन केक की तरह ही इसको बना रही हूँ। चाहे तो आप इसे नमक वाले पैन केक भी कह सकते हैं। अब इसको ढक देंगे। ढकने के बाद एक से दो मिनट इसको पकने देंगे। देखेंगे कि ऊपर वाला हिस्सा जो ड्राई हो जाएगा तो उसके बाद में ही इसको पलट देंगे। और दूसरी साइड भी हम एक मिनट के लिए ढक के इसको दोबारा से पकाएंगे। तो पलट देते हैं। देखिए बिना तेल के भी कितना अच्छा कलर आया है हमारे नाश्ते में। तो दूसरी साइड भी हम एक मिनट के लिए इसको कवर करके पकाएंगे और एक मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे तो पलट के देख लेते हैं। दूसरी साइड से भी अच्छे से ये कुक हो चुका है। ये देखिए तो सारे के सारा जो बैटर का नाश्ता है वो हम इसी तरीके से बना लेंगे। और ग्रीन चटनी, टमाटो सॉस किसी के साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हैं, बच्चे को टिफ़िन में दे सकते हैं। और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, बनाने में तो बहुत ही आसान, देखा एकदम फ्लफ़ी और सॉफ्ट सा नाश्ता। तो मस्ट ट्राई रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करें। और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा।